आज का टॉपिक है महाद्वीप। महाद्वीप में आज हम लोग एशिया महाद्वीप के बारे में पढ़ेंगे। एशिया महाद्वीप के बारे में कम से कम 200 तथ्य हम लोग जानेंगे, 200 फैक्ट, जो सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट होगा। खासकर एसएससी, जेएसएससी, बीपीएससी, सीजीएल जैसी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी, रेलवे, आरपीएफ सभी परीक्षाओं के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। ये topic Lucent GK GS book से है, जो जीके की परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं। पहला, पृथ्वी पर भूभाग की सबसे बड़ी इकाई को महाद्वीप कहते हैं। भूभाग, भूभाग यानी पृथ्वी की भूभाग की सबसे बड़ी इकाई को महाद्वीप कहते हैं। ठीक है, पृथ्वी के 29 से 30 प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार पाया जाता है। 100 में से 29 से 30 प्रतिशत जो है उस पर महाद्वीप बसे हुए हैं। उसके बाद है आपका संपूर्ण पृथ्वी का जो स्थल है, ठीक है, वो क्षेत्र सात महाद्वीप में बंटा है। कितने महाद्वीप में? सात महाद्वीप में। पूरा पृथ्वी को सात महाद्वीप में बांटा हुआ है। कौन कौन? तो एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, अंटार्कटिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया। अब महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत हम लोग पढ़ेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत एक जर्मन मौसम विज्ञानी, ध्रुवीय अन्वेषक, खगोलशास्त्री और भूविज्ञानी अल्फ्रेड वेगनर ने दिया। उन्हें वास्तव में महाद्वीपीय बहाव के जनक के रूप में जाना जाता है। महासागरीय तल पर महाद्वीपों की गति को महाद्वीपीय विस्थापन के रूप में जाना जाता है। इस बहाव की प्रक्रिया को पूरा करने में लाखों वर्ष लग जाते हैं। वेगनर के अनुसार कार्बनिफेरस युग में सभी महाद्वीपों ने एक महाद्वीपीय द्रव्यमान का निर्माण किया, जिसे पेंजिया कहा जाता है, जिसका अर्थ संपूर्ण पृथ्वी से है। उसके बाद है, यह महाद्वीप पैंथालासा नामक एक विशाल महासागर से घिरा था, जिसका अर्थ संपूर्ण जल से है। पेंजिया का उत्तरी भाग लार-, लारेशिया तथा दक्षिणी भाग गोंडवाना लैंड को प्रदर्शित करता था। आगे चलकर पेंजिया का विभंजन हो गया तथा स्थल भाग एक दूसरे से अलग हो गए। यह विभाजन दो दिशाओं में प्रवाह के रूप में हुआ और उत्तर की ओर या भूमध्य रेखा की ओर जो प्रवाह गुरुत्व बल तथा प्लवनशीलता के बल द्वारा हुआ, जबकि पश्चिम की ओर प्रवाह सूर्य तथा चंद्रमा के ज्वारीय बल के कारण हुआ माना गया है। परिणाम स्वरूप महासागरों तथा महाद्वीपों का वर्तमान स्वरूप प्राप्त हुआ है।
तो अब जो टॉपिक है वो एशिया महाद्वीप है। मैं आपको रोज महाद्वीप का एक वीडियो दूंगा जब तक सारा टॉपिक कंप्लीट नहीं हो जाएगा। आप जैसे देख सकते हैं, एशिया शब्द की उत्पत्ति हिब्रू भाषा के आंसू से हुई है। एशिया शब्द की जो उत्पत्ति है वो हिब्रू भाषा के आंसू से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है उदित सूर्य से, ठीक है। और यह संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है और वह यह जो है विश्व के लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्रफल पर विस्तृत है। इससे होकर तीन प्रमुख अक्षांशीय वृत्त विषुवत, कर्क एवं आर्कटिक गुजरते हैं। एशिया के उत्तर में आर्कटिक महासागर, दक्षिण में हिंद महासागर और पूर्व में प्रशांत महासागर है। और पश्चिम में उराल पर्वत है, कैस्पियन सागर है, काला सागर है, वह भूमध्य सागर एशिया और यूरोप की सीमा को बनाती है। उसके बाद है लाल सागर और स्वेज नहर एशिया को अफ्रीका से अलग करता है। लाल सागर और स्वेज नहर एशिया को अफ्रीका से अलग करता है। बेरिंग जल संधि एशिया को उत्तरी अमेरिका से अलग करती है। और यहाँ विश्व की लगभग साठ प्रतिशत जनसंख्या, सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप है, ये निवास करती है। एशिया महाद्वीप में अति प्राचीन युग के स्थलखंड अंगारा लैंड जो रूस एवं चीन और गोंडवाना लैंड जो प्रायद्वीप भारत में स्थित है। उसके बाद एशिया महाद्वीप में तीन प्रायद्वीप हैं, अरब का प्रायद्वीप, दक्कन का प्रायद्वीप व इंडोचीन का प्रायद्वीप। अरब प्रायद्वीप विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। एशिया की नदियों को सभ्यता का पालना एवं एशिया महाद्वीप को सभी धर्मों का आद्य भूमि कहा जाता है। ध्यान दीजिए, एशिया की नदियों को सभ्यता का पालना एवं एशिया महाद्वीप को सभी धर्मों का आद्य भूमि कहा जाता है। एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर हिमालय पर्वत माला श्रेणी का माउंट एवरेस्ट जो 8850 मीटर है, जो नेपाल में स्थित है, जहां इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है। यानी नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से जाना जाता है। फिर विश्व का सर्वाधिक विस्तृत पठार तिब्बत का पठार है, जो मध्य एशिया में दो लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पठार पामीर है, जिसकी ऊंचाई 4875 मीटर है और इसी कारण पामीर को विश्व की छत यानी रूफ ऑफ द वर्ल्ड कहते हैं। एशिया में विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश चीन है, चीन।
एशिया में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश चीन तथा तथा सबसे छोटा देश मालदीव है। एशिया में विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश सिंगापुर है और एशिया के स्थल रुद्ध, जिसकी सीमा समुद्र को नहीं छूती, देश हैं Kazakhstan, Afghanistan, Mongolia, Nepal, Bhutan, Turkmenistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan व लाओस। स्थलबद्ध देशों में कजाकिस्तान सबसे बड़ा देश है, जबकि मंगोलिया दूसरा सबसे बड़ा स्थलबद्ध देश है और लाओस जो है दक्षिण पूर्वी एशिया का एकमात्र स्थलबद्ध देश है और यह जो है पूर्व में फ्रांसीसियों का उपनिवेश था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक एक टॉपिक आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है एशिया में सबसे लंबी नदी आंगसी, जिसको आंगतसी भी बोलते हैं, तथा अधिकतम गहराई मृत सागर तीन सौ संतानवे मीटर की है। ठीक है, जिसकी गहराई तीन सौ संतानवे मीटर है, जो मृत सागर है। एशिया में फिलीपींस द्वीप समूह के पास विश्व का सबसे गहरा सागरीय गर्त प्रशांत महासागर में मेरियाना गर्त है, जो आपका ग्यारह हजार जीरो दो दो मीटर गहरा है। उसके बाद है विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल झील, धरातल से 1940 मीटर गहरा और समुद्र तल से 1485 मीटर गहरा एशिया में स्थित है। विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल झील है, जो एशिया में स्थित है, जिसकी धरातल से 1940 मीटर गहरा और समुद्र तल से चौदह सौ पचासी मीटर गहरा है। और विश्व की सबसे बड़ी झील आंतरिक सागर कैस्पियन सागर है। ठीक है, विश्व की सबसे बड़ी झील जो है वो कैस्पियन सागर, जिसका दूसरा नाम आंतरिक सागर भी है, एशिया महादेश में ही स्थित है, जिसका जो क्षेत्रफल है वो है तीन लाख इकहत्तर हजार आठ सौ किलोमीटर स्क्वायर। रूस के एशियाई भाग को साइबेरिया कहते हैं। रूस के एशियाई भाग को साइबेरिया कहते हैं। बैकाल झील एवं कैस्पियन सागर साइबेरिया में ही है और यहाँ ओ, एनएसी और लीना जैसी प्रमुख नदियाँ बहती हैं, जो आर्कटिक महासागर में गिरती हैं। इसका मुहाना शीत ऋतु में जम जाता है। विश्व में, एशिया में विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित खारे पानी की झील पेगांग झील है, जो लद्दाख व तिब्बत में स्थित है। पेगांग झील की जो ऊंचाई है, ठीक है, वो चार हज़ार दो सौ सड़सठ मीटर ऊंचा है। और ये कहाँ है?
जो लद्दाख एवं तिब्बत में स्थित है। एशिया महाद्वीप में विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र मासिनराम, जो ग्यारह हज़ार चार सौ पाँच मिलीमीटर मेघालय में है, जो भारत में है। इससे पहले चेरापूंजी सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान था। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे ऊंची रेलवे लाइन का निर्माण चीन में किया गया है और चीन के छिंगहाई प्रांत से शुरू होकर तिब्बत के ल्हासा तक फैली इस रेलवे लाइन की ऊंचाई पाँच हज़ार बहत्तर मीटर है। महावेली गंगा श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है, महावेली गंगा। एशिया में विश्व का सबसे लंबा railway platform Shri Siddharudha railway station Hubli Karnataka में है, जो भारत में स्थित है। इसकी लंबाई 1507 मीटर है। माउंट एवरेस्ट से संबंधित कुछ तथ्य है। माउंट एवरेस्ट का नाम तत्कालीन भारत के महासर्वेक्षक सर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर पड़ा, जिन्होंने एवरेस्ट की अवस्थिति का पता लगाया। ध्यान दीजिए, माउंट एवरेस्ट का नाम तत्कालीन भारत के महासर्वेक्षक सर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर पड़ा, जिन्होंने एवरेस्ट की अवस्थिति का पता लगाया और वे 1830 से 1843 तक भारत के महासर्वेक्षक रहे थे। और विगत में माउंट एवरेस्ट की चोटी, विगत में माउंट एवरेस्ट को चोटी 15 कहा जाता था। एवरेस्ट की स्थिति, देशांतर रेखा जो है छियासी डिग्री पचपन मिनट चालीस सेकंड से पूर्व से अक्षांश रेखा सत्ताईस डिग्री उनसठ मिनट सोलह सेकंड उत्तर पर्वतमाला के आसपास के विभिन्न स्थलों के औसत मापन द्वारा उन्नीस सौ चौवन में माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई जो है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर आंकी गई थी। ठीक है, और बाद में वहीं नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी ने जीपीएस उपग्रह के उपयोग द्वारा पाँच मई उन्नीस सौ निन्यानवे को एवरेस्ट की ऊंचाई 8850 मीटर होने की पुष्टि की है। माउंट एवरेस्ट को तिब्बत में कोमोलंगमा तथा नेपाल में सागर माता यानी ब्रह्मांड की माता कहा जाता है और इसे पृथ्वी का तीसरा ध्रुव भी कहा जाता है। सबसे पहले एडमंड हिलेरी तथा तेंजिंग नोर्गे उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में और माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचे थे। सबसे पहले एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे जो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचे थे। और नवांग गोम्बू, नवांग गोम्बू प्रथम व्यक्ति हैं जो माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़े। पहली बार एक मई उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में अमेरिकन अभियान दल के साथ, दूसरी बार बीस मई उन्नीस सौ पैंसठ में भारतीय अभियान दल के साथ। नवांग गोम्बू तेंजिंग नोर्गे के भतीजा हैं। जिम विटकर प्रथम अमेरिकी हैं जिन्होंने एक मई उन्नीस सौ तिरसठ में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने में सफलता प्राप्त हुई। जुंको तबई जापान, जुंको तबई जो है जापान की पहली महिला है जो माउंट जो एवरेस्ट पर चढ़ी उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। बछेंद्री पाल पहली भारतीय महिला है जो उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में एवरेस्ट के शिखर पर पहुंची।
फू दोरजी प्रथम व्यक्ति है जो 9 मई उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को बिना ऑक्सीजन के माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने में सफलता प्राप्त की। और कामी रीता शेरपा जो नेपाल का है, सर्वाधिक 23 बार मई 2019 एवरेस्ट पर पहुँचने में सफल हुई और कामी पहली बार 24 वर्ष की उम्र में उन्नीस सौ चौरानवे में इस, इस चोटी पर पहुँचे थे। विश्व में सबसे कम उम्र में एवरेस्ट पर चढ़ने वाला पुरुष जॉर्डन रोमेरो अमेरिका से है, जिसने बाईस, ये तेरह तेरह वर्ष में ही चढ़ गए थे, ठीक है ना, जिसने 22 मई 2010 को शिखर पर चढ़ने में सफलता प्राप्त की। विश्व में सबसे कम उम्र में एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली महिला मालवेत पूर्णा है, जिसने 25 मई 2014 ईस्वी को शिखर पर चढ़ने में सफलता प्राप्त की। और सबसे कम उम्र 15 वर्ष में एवरेस्ट पर चढ़ने में सफल होने वाला भारतीय पुरुष राधवा जुनेजा, जो मुरादाबाद उत्तर प्रदेश से है, इसने 21 मई 2013 ईस्वी को एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफलता प्राप्त की। इसके साथ इसके स्कूल लॉरेंस के पांच बच्चे भी थे और यह विश्व की प्रथम स्कूल टीम है जिसे एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफलता प्राप्त हुई। और अर्जुन वाजपेयी जो नोएडा उत्तर प्रदेश के हैं, सोलह वर्ष की अवस्था में एवरेस्ट शिखर पर तेरह मई 2010 को चढ़ने में सफल हुआ। एवरेस्ट पर तिब्बत की ओर से चढ़ने पर उम्र सीमा की बाध्यता नहीं है। और अमेरिका के टॉम वाइटकर पहले विकलांग व्यक्ति थे जिनके पास कृत्रिम टांग था, जो उन्नीस सौ अंठानवे में एवरेस्ट के शिखर पर पहुंचे। और हीमोफीलिया रोग से पीड़ित प्रथम व्यक्ति क्रिस बॉम्बार्डियर, इनको डेनवर अमेरिका से थे वे, 22 मई 2017 को माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने में सफलता प्राप्त की। और इसने माउंट विंसन को छोड़कर विश्व के सभी महाद्वीपों की ऊंची चोटी पर चढ़ने में भी सफलता प्राप्त की है। अब चलिए, चीन का सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश, सॉरी, चीन जो है विश्व का सब सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश है। और विश्व का सर्वाधिक समाचार पत्र पढ़ने वाला देश हांगकांग है। और विश्व का सर्वाधिक डाकघर वाला देश भारत है। प्रशांत महासागर में गिरने वाली एशिया की प्रमुख नदियां हैं वांगहो, आमोर, सिक्यांग और आंगटसिक्यांग। भूमध्य सागरीय जलवायु के एशियाई देश साइप्रस, जॉर्डन, टर्की, इजराइल और लेबनान हैं। एशिया का सबसे घना बसा द्वीप जावा है, जो एशिया में सर्वाधिक जूट एवं गन्ना उत्पादक देश क्रमशः बांग्लादेश एवं भारत है। एशिया में सर्वाधिक जल विद्युत का विकास जापान में हुआ। और एशिया का सबसे बड़ा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है और यह लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टोक तक जाता है। और एशिया की सबसे लंबी रेलवे सुरंग सिकन जापान में है, जो तिरपन दशमलव पचासी किलोमीटर लंबी है और समुद्र तल से इसकी गहराई 240 मीटर है। एशिया का सबसे बड़ा रबर उत्पादक व निर्यातक देश थाईलैंड, मलेशिया और इंडोनेशिया है। और एशिया के देश चीन तंबाक तंबाकू, गेहूं, चावल आदि के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान रखता है।
और विश्व में सबसे अधिक खजूर का उत्पादन एवं निर्यात एशियाई देश इराक के द्वारा किया जाता है। और एशिया के देश जापान को शहतूत की पत्तियों पर पाले गए रेशम के कीड़ों से प्राप्त कच्चा रेशम पैदा करने में विश्व में प्रथम स्थान है। और एशिया में विश्व का सर्वाधिक प्राकृतिक रबर उत्पादित करने वाला देश थाईलैंड है। एशिया का सबसे अधिक टीन उत्पादक देश मलेशिया है और टीन के निर्यात में यह विश्व में प्रथम स्थान पर है। और मलेशिया के इपो, जिसको चिंता किलंग घाटी कहते हैं, टीन खनन का प्रमुख केंद्र है। एशिया का सबसे गर्म स्थान तिरंत तीरथ जवी इजराइल है तथा सबसे ठंडा स्थान बरखोयांस्क साइबेरिया है, जहाँ तापमान क्रमशः चौवन डिग्री सेल्सियस व उनसत्तर डिग्री सेल्सियस मिलता है। और बरखोयांस्क को पृथ्वी का शीत ध्रुव भी कहते हैं। और वहीं लाल सागर एवं भूमध्य सागर को जोड़ने वाली नहर स्वेज नहर है। और विश्व का सबसे बड़ा सिनकोना उत्पादक देश इंडोनेशिया है। और वाडुंग इसका सबसे बड़ा सिनकोना उत्पादक केंद्र है इंडोनेशिया का। और सिनकोना से कुनैन बनाई जाती है जो मलेरिया की दवा होती है। एशिया में विश्व का सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश जापान है। और ओसाका जापान का वस्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र है, जिसे जापान का मानचेस्टर भी कहते हैं, मैनचेस्टर। और योडो नदी यहाँ के मिलों के लिए जल उपलब्ध कराती है। और ओसाका का वस्त्र उद्योग पूर्णतः आयातित कच्चे मालों के ऊपर निर्भर है। तुर्की की अंगूरा जाति की बकरियां विश्व प्रसिद्ध हैं, इनसे श्रेष्ठ किस्म की मोहरें मोहरें ऊन प्राप्त की जाती है, ठीक है, मोहरे ऊन। और तुर्की की पश्चिम भूमध्य सागर प्रदेश में स्थित इजमिर की घाटी अफीम की कृषि के लिए विश्व प्रसिद्ध है। वहीं आर्कटिक एवं प्रशांत महासागर को जोड़ने वाला जल डमरू मध्य बेरिंग जल डमरू मध्य अलास्का अलास्का व कमचटका प्रायद्वीप के बीच है। जापान का नागासाकी शहर क्यूशू द्वीप पर स्थित है। जापानी लोगों को चाय अत्यधिक प्रिय है और ये लोग चाय का एक विशेष उत्सव चा नो you मनाते हैं। बेरिंग जल संधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर स्थित है। विश्व में सिंचाई नहरों का सबसे बड़ा जाल पाकिस्तान में है, इसलिए पाकिस्तान को नहरों का देश कहा जाता है और वहीं बांग्लादेश को नदियों का देश कहा जाता है। म्यांमार अपने सुंदर बौद्ध मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है और स्वर्णिम त्रिभुज के अंतर्गत लाओस, थाईलैंड, म्यांमार आते हैं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो कमेंट कीजिएगा एक बार कि वीडियो कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं, देखते हैं अगले पार्ट में यूरोप को। तो जय हिंद, जय भारत।